नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स और NCERT का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हम लेकर हाजिर हैं अपना आज का ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन जो कि संस्कृत का है और आज इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं प्रत्यय। प्रत्यय पढ़ने से पहले अब चूंकि परीक्षा का समय है तो मैं आपके लिए एक आवश्यक उद्घोषणा पढ़ देता हूं, इसे आप ज़रूर ध्यान से सुनिएगा। इस बार परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023 को होगी। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों से सीधे संवाद करेंगे। आइए प्रधानमंत्री जी के जीवन के अनुभव सुने और जानें कि तनाव रहित रहकर परीक्षा को उत्सव कैसे बनाया जा सकता है। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण दूरदर्शन और सभी प्रमुख चैनलों के साथ-साथ ऑल इंडिया रेडियो पर भी होगा। तो देखिए, तो देखना ना भूलिएगा परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023 को। तो ये तो एक आवश्यक सूचना रही आप सभी के लिए। और अब हम अपना आज का ये जो संस्कृत का लाइव इंटरेक्टिव सेशन है इसको शुरू करते हैं। आप चाहें तो हमारे इस आधे घंटे की लाइव क्लास का हिस्सा बन सकते हैं। आप एक टेलीफोन नंबर का प्रयोग करेंगे जो है eight eight zero zero four four zero five five nine और चाहें तो ईमेल आईडी का भी प्रयोग कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर संगीता शर्मा हैं। आप फैकल्टी ऑफ संस्कृत हैं जामिया मिलिया इस्लामिया न्यू दिल्ली में। डॉक्टर संगीता नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज संस्कृत की जब हम बात कर रहे हैं तो क्या आज पढ़ने वाले हैं और हमारे जो कक्षा के विद्यार्थी हैं उन्हें क्या लाभ मिलने वाला है?
आ, आज हम संस्कृत भाषा की एक बहुत महत्वपूर्ण इकाई प्रत्ययों को पढ़ने वाले हैं, जो कि संस्कृत भाषा की आधारभूत आधारशिला है, क्योंकि हमारे विद्यार्थी और हम सभी जानते हैं कि संस्कृत भाषा में व्याकरण बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म हम्म
संस्कृत भाषा की वैज्ञानिकता और रोचकता का बड़ा आधार है कि संस्कृत भाषा की व्याकरण जो है वो बहुत सरल लेकिन वो नियमों के साथ बंधी हुई है। तो उसमें से एक नियम या एक जो ग्रामर की इकाई है प्रत्यय, उसका आज हम यहाँ पर उस पर चर्चा करेंगे।
चलिए तो इस इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं आपके साथ और प्रत्यय जानते हैं।
जी जी।
चलिए।
तो आ, सारे विद्यार्थी जानते होंगे कि जो प्रत्यय होते हैं वो क्या होते हैं, और जो नहीं जानते हैं तो एक प्रत्यय होते हैं और एक उपसर्ग होते हैं। उपसर्ग वो होते हैं जो किसी भी शब्द के किसी भी धातु के पहले लगते हैं, और प्रत्यय वो होते हैं जो शब्दों के या धातुओं के बाद में लगते हैं।
जैसे कि मैंने अभी पहले कहा था कि संस्कृत भाषा बहुत ही रोचक है और वैज्ञानिक है। रोचक इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारी ज्ञान सामग्री निहित है और वैज्ञानिक इसलिए है क्योंकि संस्कृत भाषा का हर शब्द किससे बंधा हुआ है? ग्रामर से बंधा हुआ है, व्याकरण से बंधा हुआ है, नियमों से बंधा हुआ है, सूत्रों से बंधा हुआ है। तो अगर आपको सही नियम, सही प्रयोग समझ में आता है तो संस्कृत भाषा आपके लिए उतनी ही रुचिकर और सरल हो जाएगी। तो सबसे पहले हम प्रकृति और प्रत्ययों के विषय में समझते हैं। आ, सबसे पहले तो प्रत्यय होते क्या हैं? प्रत्यय होते हैं जो कि शब्दों के बाद में जुड़ते हैं और प्रकृति क्या होती है? धातु। मतलब कि इस तरह से दो दो तरीके के प्रश्न हमारे विद्यार्थियों के मस्तिष्क में आ रहे होंगे कि क्या प्रत्यय केवल धातुओं के बाद ही लगते हैं या फिर वो शब्दों के बाद भी लगते हैं? तो बेसिकली जो प्रत्यय होते हैं वो शब्दों के बाद भी लगते हैं और धातुओं के बाद भी लगते हैं। अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहाँ पर आपको गम धातु दिखाई दे रही होगी और त्वा प्रत्यय दिख रहा होगा। गम प्लस त्वा गत्वा बनता है और उसी तरीके से आपके सामने एक अन्य शब्द है, धातु नहीं शब्द, बुद्धि। बुद्धि प्लस मतुप तो बनता है बुद्धिमान, अर्थात बुद्धि से युक्त, और गत्वा मतलब जाकर। तो इस प्रकार से आपने देखा कि त्वा और जो मतुप प्रत्यय हैं वो किस प्रकार से धातु के साथ भी प्रयोग होते हैं और शब्दों के साथ भी प्रयोग होते हैं। अब प्रश्न ये आता है कि हमारे पास कितने प्रत्यय हैं, हम प्रत्ययों को कैसे जानें, अंतर कैसे समझें, उनके प्रयोगों के बारे में जानने के लिए हमें उनके, उनके किन अर्थों को समझना होगा।
हम्म।
तो आज की ये जो क्लास है वो, वो बेसिकली जो छोटी क्लासेस होती हैं, नवीं दसवीं क्लास, उसको ध्यान में रखकर हम उस विषय पर चर्चा कर रहे हैं जिन प्रत्ययों का इन विद्यार्थियों की पुस्तक में प्रयोग हुआ है।
जी। जी।
संस्कृत पाठ्य पुस्तकों में जो मुख्यतः जिन प्रत्ययों का प्रयोग होता है उन प्रत्ययों के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं।
जी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें।
जी, तो बिल्कुल। दूसरा प्रश्न जो अभी मैं बोल रही थी कि प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्यय एक होते हैं, दो होते हैं, तीन होते हैं।
हम्म।
भाई ये तो बात हो गई कि धातु के पीछे आप एड ऑन करेंगे, जोड़ेंगे, या फिर शब्द के पीछे जोड़ेंगे, लेकिन कितने तरीके से जोड़ सकते हैं, इसमें क्या कोई क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है?
हम्म।
तो पांच प्रकार के वर्गीकरण आपको आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। पहला है सुबंत, दूसरा है तिगंत, तीसरा है कृत, चौथा है तद्धित और पांचवा है स्त्री, स्त्री प्रत्यय।
हम्म।
तो सुबंत तो बड़ा ही सरल है और हम सभी प्रयोग तो करते हैं संस्कृत पढ़ने वाले विद्यार्थी, लेकिन होता क्या है कि हम प्रयोग करते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता कि हम इसमें कौन सा प्रत्यय इसमें लगाएंगे।
लगाएंगे। हम्म।
तो जैसे रामः प्रयोग सभी करते हैं, रामः श्यामः, आपका नाम राहुल है तो राहुलः, तो उसमें सुप्रत्यय जो है ना उसका प्रयोग हुआ होता है।
हम्म, हम्म।
तो जैसे कि राहुल जमा सु, राम जमा सु, मतलब रामः।
हम्म।
तो सुबंत प्रत्यय जो है वो शब्द के साथ लगते हैं और तिगंत प्रत्यय जो है वो लगते हैं आपके धातुओं के साथ।
धातु के साथ।
तो यहाँ पर पठ धातु होगी, पठ धातु के साथ जब ये ती प्रत्यय लगा तो पठती बना, मतलब जिसे हम हिंदी में कहते हैं पढ़ता है, है ना, खादती।
हम्म।
तो ये तिप्त जी इस तरह से काफ़ी सारे इक्कीस के समथिंग प्रत्यय होते हैं। अब ऊपर वाला तो शब्द के साथ प्रयोग हुआ सुबंत, जिससे कि शब्द बने, नाम बने।
हम्म।
नीचे वाला जो है वो क्रियापद बनाता है, लेकिन इनकी ना लिमिटेशन है। तिंगंत जो प्रत्यय हैं और सुबंत जो प्रत्यय हैं, इनकी लिमिटेशन है। ये सारे जितने भी शब्दों को हम जानते पढ़ते हैं वो सब नहीं बना देते हैं।
हम्म।
और इसमें एक बड़ी ही रोचक बात ये है राहुल जी कि धातुओं के अपने अर्थ होते हैं, उसी प्रकार से शब्दों के ये जो प्रत्यय प्रयोग होते हैं इनके भी अपने मौलिक अर्थ होते हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
तो जब दोनों के अपने अपने अर्थ मिलते हैं तो वो बहुत नवीन और कभी-कभी मिलते जुलते नवीन अर्थों को बनाते हैं।
ठीक है।
तो उसमें जैसे हमारे पास जब ये बात हो गई कि सुबंत प्रत्यय है, तिंगंत प्रत्यय है, तो कृत, तद्धित और स्त्री प्रत्यय, इनका प्रयोग कहाँ होता है इसके विषय में हम आगे देखते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
स्क्रीन पर देखें तो हमको कृत प्रत्यय दिख रहे हैं, तद्धित दिख रहा है और स्त्री प्रत्यय दिख रहे हैं।
हम्म।
कृत प्रत्ययों को कृदंत भी कहते हैं। तो इनकी खासियत क्या है कि जो धातु होती हैं, धातु तो हम सभी जानते होंगे, शब्द की जो सबसे स्मॉल यूनिट, छोटी इकाई होती है, आ, उसे धातु कहते हैं।
हम्म हम्म।
संस्कृत में जैसे पठ होता है, चल होता है, दृश्य होता है, इस प्रकार से। तो उसको ये प्रातिपादिक बनाने का, जो प्रातिपादिक बनाने का काम है वो हमारे कृदंतों के द्वारा होता है। तो इसी से हम संज्ञा बनाते हैं, सर्वनाम बनाते हैं, विशेषण बनाते हैं, अव्यय बनाते हैं इत्यादि। और ये प्रत्यय कौन से होते हैं? त्वा होता है, ल्यप होता है, तव्यत होता है, तव्य, अनियर, इस तरह से आपको स्क्रीन पे बहुत सारे नाम दिख रहे होंगे।
हम्म।
उसके अलावा भी बहुत सारे प्रत्यय हैं जो इसके अंदर आते हैं।
हम्म।
इसमें खास बात क्या है कि ये धातुओं के साथ जुड़ते हैं। अब जो नीचे वाले हैं ना तद्धित प्रत्यय, ये जो ऊपर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि कृत प्रत्यय बने, उनको उनके साथ जुड़कर नया शब्द बनाते हैं।
हम्म। हम्म
तो तद्धित क्या करते हैं, जैसे कि आपके पास ऑलरेडी कोई बना हुआ शब्द है, है ना, उसी शब्द में तद्धित प्रत्यय जुड़ जाते हैं।
हम्म।
जैसे बुद्धि शब्द है, है ना, बुद्धि शब्द आपका बना हुआ है, बन गया ना।
हम्म। हम्म
अब इसमें ये जो मतुप प्रत्यय है वो जुड़ जाएगा तो बुद्धिमान बना देगा, है ना।
बुद्धिमान हो जाएगा।
तो ये जो तद्धित प्रत्यय हैं वो वो होते हैं जो कि संज्ञा आदि आपके पास शब्द हैं उनमें जुड़कर उनको नए अर्थ में, नया अर्थ उनको देते हैं। जैसे मतुप, मतुप, तरप, यहाँ पर कुछ प्रत्ययों के नाम लिखे, मैंने कुछ ही प्रत्ययों को इंगित किया है। ऐसे बहुत सारे प्रत्यय हैं और बहुत सारे शब्द बनाए जाते हैं।
हम्म हम्म। ठीक है।
स्त्री प्रत्यय बड़े ही इंटरेस्टिंग है। स्त्री प्रत्यय वो होते हैं जो प्रत्यय पुल्लिंग शब्दों के बाद लगकर उस शब्द को स्त्रीलिंग में बना देते हैं, उसको उसको स्त्रीवाचक कर देते हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म।
जैसे हिंदी में हम बकरा जानते हैं, उसको हम बकरी कर देते हैं, वैसे ही संस्कृत में अजा होता है और उसको अजा कर देते हैं, है ना, वो बकरा बकरी उसका संस्कृत का।
हम्म। हम्म
तो इसमें खास बात क्या है कि आप लगभग सभी पुल्लिंग शब्दों के स्त्रीलिंग शब्द बना सकते हैं, परंतु आपको नियमों और सूत्रों का ज्ञान होना चाहिए।
जी।
पर क्योंकि ये तो हमारे छोटे बच्चों की क्लास है तो हम नियमों और सूत्रों पर तो चर्चा कर ही नहीं रहे।
हम्म हम्म
जो प्रत्यय हैं उनका प्रयोग होने पर किस प्रकार के अर्थों का हमारे, किस प्रकार के अर्थ हमारे सामने आते हैं, उस विषय में हम आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
तो आगे देखते हैं।
ठीक है।
तो मैंने कुछ प्रमुख प्रत्यय रखे हैं जो हमारे बच्चों के पाठ्य पुस्तकों में प्राप्त होते हैं, जिसको विद्यार्थी जिनके प्रयोगों को समझने में कठिनता महसूस करते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे ये तो बड़ा ही प्रसिद्ध और बड़ा ही सामान्यतः यूज हो, प्रयोग होने वाला प्रत्यय है त्वा प्रत्यय। तो त्वा प्रत्यय जो है वो किस अर्थ में प्रयोग होता है? करके के अर्थ में, मतलब यह काम करके मैं यह करता हूँ ऐसे, या यह यह काम करके मैं यहाँ जाता हूँ, इस प्रकार के अर्थ में।
हम्म।
तो यहाँ पर क्या है, धातु होती है और धातु के साथ त्वा प्रत्यय होता है और उससे जुड़कर जो बनता है वो होता है शब्द। जैसे एक उदाहरण के लिए आप यहाँ पर देख रहे होंगे, गम प्लस त्वा, गत्वा, है ना। वैसे ही दृष्ट्वा, पीत्वा, इसी प्रकार के सामान्य उसी की तरह शब्द हुए। जैसे कि अहम ग्रामम गत्वा भोजनम करोमि, मैं गांव जाकर भोजन कर करूंगा, है ना।
हम्म।
न, उसके बाद ल्यप प्रत्यय, अच्छा त्वा प्रत्यय और ल्यप प्रत्यय दोनों एक ही जैसे होते हैं। उसमें होता क्या है, अंतर कितना मात्र है कि अगर उपसर्गों का प्रयोग हो गया तो आपका ल्यप प्रत्यय का प्रयोग हो जाएगा, और अगर आपका उपसर्ग नहीं है तो उसमें त्वा प्रत्यय का प्रयोग होगा। लेकिन इनका जो अर्थ होता है ना बच्चों, वो एक ही होता है। अर्थ क्या होता है? करके। तो अब आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपके सामने एक शब्द है समाप्य, तो उपसर्ग क्या है? सम, धातु क्या है? आ, और आपका जो, क्योंकि सम उपसर्ग का प्रयोग हुआ है इसीलिए हम ल्यप प्रत्यय लगा देंगे, तो शब्द बना समाप्य। उसी प्रकार से आरुह्य, प्राप्य, अनुगम्य, प्रणम्य, इस प्रकार के जो शब्द हैं वो आपको ल्यप के शब्द, ल्यप प्रत्यय के अर्थ में मिलते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर एक और प्रत्यय दिख रहा होगा, प्रत्यय है, जो कि भाववाचक अर्थ में होता है। भाववाचक का क्या मतलब होता है? भाव का मतलब होता है किसी शब्द को सेंस देना, किसी शब्द का जो भाव है उसको प्रकट करने में ये प्रत्यय जो है वो सहायता करते हैं। वैसे संस्कृत में अधिकतर प्रत्यय भाव को स्पष्ट करने के लिए ही बनाए जाते हैं, पर इस प्रत्यय का देखिए प्रयोग, स्तु धातु है और कितन प्रत्यय है जो कि स्तुति ही शब्द बनाता है।
हम्म।
इसी प्रकार से मति ही, कृति ही, इस प्रकार के शब्द जो है ना वो इससे बनते हैं। इसके शब्द जो हैं वो स्त्रीलिंग में ही चलते हैं, लेकिन अभी हम उस तरीके की गहराई में भी नहीं जा रहे हैं।
हम्म।
हम आगे देखते हैं, आगे हमारे पास कौन से प्रत्यय हैं।
आगे अगला प्रत्यय है हमारे पास तव्यत और अनियर प्रत्यय। तव्यत और अनियर प्रत्यय जो है वो चाहिए या योग्य के अर्थ में प्रयोग होता है।
हम्म।
तो जैसे कि आ, मुझे यह चाहिए, मुझे ये कहना है, मुझे जाना चाहिए कहना है, तो मैं बोल सकती हूँ गंतव्यम।
हम्म।
अगर मुझे बोलना है कि मुझे दूसरा प्रयोग मैं कर सकती हूँ गमनीयम, इसी प्रकार से पठनीयम, इसी प्रकार से चलनीयम। मतलब धातु के साथ आपको इस प्रत्यय का प्रयोग करना है और इसी प्रत्यय के साथ प्रयोग करने के कारण आपको चाहिए या फिर योग्य का अर्थ जो है वो प्राप्त होता है। आगे देखते हैं तुमुन। तुमुन प्रत्यय का प्रयोग हम बहुधा देखते हैं अपनी पाठ्य पुस्तकों में। ये मूल रूप से के लिए जो शब्द के लिए का जहाँ भाव आता है वहाँ पर प्रयोग किया जाता है। इसमें धातु होती है, तो अब जहाँ पर भी बच्चे इतना तो समझ गए होंगे कि जहाँ पर भी धातु के साथ सीधे सीधे प्रत्ययों का संयोग किया जा रहा है वो सब कृत प्रत्यय हैं, और जहाँ पर आपको शब्द दिखाई दे रहे हैं वो सब तद्धित प्रत्यय हैं। कम से कम इतना अंतर तो हमको देखकर समझ में अभी तक आ ही रहा होगा।
हम्म।
तो धातु के साथ जब तुमुन प्रत्यय जोड़ने पर जो शब्द बनता है तो एक हमने यहाँ पर कुछ उदाहरण रखे हैं, जैसे कि पा और उसको उसके साथ हमने तुमुन लगाया तो पातुम, गंतुम जाने के लिए, क्रेतुम खरीदने के लिए। तो जैसे कि सह पातुम ग्रामम गच्छति, सह पातुम गृहम गच्छति, सह पातुम आपणम गच्छति, मतलब वो पीने के लिए घर जाता है। अभी सह जलम पातुम ग्रामम गच्छति, वह जल पीने के लिए गांव जाता है, है ना।
गाँव जाता है।
आ, या फिर या फिर जैसे कि जाने के लिए है तो सह विद्यालयम, सह विद्यालय गंतुम अत्र आगच्छति, वह वह विद्यालय जाने के लिए यहाँ आता है। तो जाने के लिए के लिए का जहाँ पर भी भाव होगा वहाँ पर तुमुन प्रत्यय का प्रयोग होगा।
हम्म।
चलिए आगे और देखते हैं और क्या प्रत्यय है हमारे पास।
ठीक है।
आपको भी मुझे लगता है रुचि आ रही होगी और समझ में आ रहा होगा, और बड़ा सरल है ये।
बिल्कुल। और संस्कृत हमेशा से जो है अ, लगता है कि शुरुआत में कठिन लगती है, जैसे गणित होता है, मुझे लगता है ये इन दोनों का एक अ, अ, ये सामंजस्य है विषयों का आपस में कि वो जितने कठिन दिखते हैं उतने हैं नहीं, एक बार समझ में आ जाते हैं उनका।
हाँ। बिल्कुल। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
जैसे आपने कहा कि उसके कुछ नियम होते हैं, वो अगर आपको आ जाते हैं, सूत्र समझ में आ जाते हैं, तो आप उसको बड़े आसानी से बना सकते हैं और नंबर पूरे मिलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। न, नंबर पूरे मिलते हैं।
सबसे अच्छी बात ये तो जी।
और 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 भी बहुत सी बातें हैं, जैसे कि संस्कृत और गणित का बिल्कुल एक रूपता किस लिए है, क्योंकि जिस प्रकार से नियमों के साथ गणित चलता है ना, उसी प्रकार से नियमों के साथ संस्कृत व्याकरण चलता है।
हम्म। जी जी। हम्म।
तो अगर आपको नियम या फिर प्रयोग समझ में आ गया, शुरू की कक्षाओं में अगर आप केवल मात्र प्रयोग भी समझ गए तो आप जो शब्द बनाएंगे उसमें गलती नहीं होगी, और जब गलती नहीं होगी तो फिर जो आपने कहा मार्क्स जो है वो पूरे आएंगे।
हम्म। हम्म। नंबर नंबर कटने का कोई गुंजाइश ही नहीं है। जी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो उसी उद्देश्य के साथ हम देख रहे हैं कि किस प्रत्यय का किस अर्थ में कहाँ कैसे प्रयोग होता है।
हम्म।
चलिए स्क्रीन पर देखते हैं। हमारे पास कुछ और प्रत्यय भी हैं, जैसे मतुप प्रत्यय आपको दिख रहा होगा। मतुप प्रत्यय जो है वो वाला के अर्थ में प्रयोग होता है। वाला मतलब जैसे तो हम हिंदी भाषा में तो प्रयोग करते हैं ना, करने वाला, जाने वाला, खाने वाला।
हम्म। हम्म।
उसी तरह से देखिए यहाँ पर क्या प्रयोग है, धनवान, शक्तिमान, श्रीमान, बलवान, गुणवान, इस प्रकार से। अर्थात धनवान मतलब धन वाला, शक्तिमान मतलब शक्ति वाला, श्रीमान मतलब बुद्धि वाला, श्री जो है वो बुद्धि के लिए प्रयोग होता है, बलवान मतलब बल वाला और गुणवान मतलब गुण वाला।
हम्म। शक्ति वाला। हम्म। बल। हम्म।
अब इसमें एक छोटा सा ग्रामर का देखिए कितना सुंदर प्रयोग है कि कहीं पर भी अगर आप देखते हैं अ, आ और म, इसका प्रयोग हुआ है तो आप ना व आ जाएगा। मतलब जैसे आप ध न, धन में न में आ दिख रहा है आपको, है ना, न में आ है, आ होने के कारण क्या है कि यहाँ पर धनमान नहीं हुआ, यहाँ पर धनवान हो गया।
धनवान। हम्म।
उसी प्रकार से आप शक्तिमान देख रहे हैं तो शक्ति में ई है, ई होने के कारण मान हो गया।
हम्म। हम्म।
प्रत्यय तो मतुप ही है, लेकिन अ आ म के प्रयोग में आपको वा हो जाता है और इसके अतिरिक्त मा होता है।
हम्म।
तो 90% या उससे भी थोड़े ज्यादा, ज्यादातर शब्द इसी नियम से काम करते हैं। तो अगर हमारे विद्यार्थी बड़े संदेह में रहते हों कि कैसे वान हो जाता है और कैसे मान हो जाता है, तो इस चीज़ को अगर वो ध्यान रखेंगे तो उनके लिए बड़ी सरलता रहेगी।
हम्म।
तो अब एक और चीज़ है राहुल जी, धनवान के साथ, ये तो धनवान तो व्यक्ति पुरुष हुआ पुल्लिंग में, लेकिन धनवती, शक्तिमती, श्रीमती, इसके जो शब्द हैं, हाँ, इसी मतुप प्रत्यय के साथ जब स्त्रीलिंग का प्रयोग होता है तो वो धनवती, शक्तिमती, श्रीमती, बलवती, गुणवती ऐसा हो जाता है।
जी। हम्म हम्म। हाँ, ये पुल्लिंग कैसे आएँगे? हम्म हम्म।
मतलब कि प्रत्यय वही लगता है।
ये पत्ते वही लगेंगे।
हाँ, स्क्रीन पर जो आपको प्रयोग दिख रहा है वो पुल्लिंग का प्रयोग है, है ना।
ठीक है।
लेकिन जब इसी अर्थ में, मतलब कोई भेद नहीं है, अगर इसी अर्थ में आप स्त्री के लिए ये, ये प्रत्यय का प्रयोग करना चाहते हैं तो बस वो वती हो जाएगा, धनवती, श्रीमती तो हम लोग ने बहुत सुना होगा, तो बस शक्तिमती, बलवती, गुणवती, इस प्रकार से, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल। तो हमें ये कहना चाहिए कि प्रकृति को इसी नियम पर चलना चाहिए जहाँ पर श्रीमान और श्रीमती में कोई भेद ना हो, और बच्चों को ये भी सिखाया जाए कि हम सब एक बराबर हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, जेंडर,
इसी नियम पर मुझे लगता है प्रकृति भी चलनी चाहिए।
बिल्कुल, और जेंडर डिस्क्रिमिनेशन तो हमें बिल्कुल जहाँ तक हो सके दूर रहना चाहिए, क्योंकि हमारा बिल्कुल बिल्कुल, और हमारी हमारे संस्कृत में भी आपको ऐसे बड़े प्रयोग दिखेंगे जहाँ पर वो औरत आदमी में बहुत ऐसा भेद नहीं करते हैं और वो दोनों को बराबर मौका देते हैं।
बिल्कुल, और हो भी रहा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जी। बिल्कुल। हम्म हम्म।
दोनों के लिए शब्दों की बहुत सारी प्रयोगों की, हमारे पास प्रयोग के लिए बहुत शब्द रहते हैं।
जी। हम्म हम्म।
आगे देखते हैं, आगे हमारे पास इन्हीं प्रत्यय है।
जी। हम्म।
इन्हीं प्रत्यय जो है ना वो युक्त के अर्थ में होता है। युक्त मतलब किसी चीज के साथ, तो जैसे यहाँ पर मैंने एक प्रयोग रखा आपके लिए रथी, तो अब इन्हीं प्रत्यय में न में तो छोटी की मात्रा है, तो प्रश्न आता है कि रथी में बड़ी की मात्रा कैसे हो गई?
हम्म। हम्म।
ये इसका जब एक वचन में जब इसका प्रयोग हुआ तब, लेकिन मूल शब्द जो है वो रथिन है, है ना।
हम्म।
वैसे नाइन्थ क्लास के बच्चों या टेंथ क्लास के बच्चों को रथिन बलिन इसमें ना जाकर केवल ये समझें कि जब युक्त का भाव आता है, अगर बच्चे ये समझ लें कि किस प्रत्यय में, मतलब उस शब्द में क्या भाव आ रहा है, प्रत्यय भी छोड़ दीजिए, आपके पास अगर एक शब्द आता है संस्कृत का, उसमें फीलिंग क्या है, उसका मतलब क्या है, अगर वो इतना भी समझ लेंगे तो उससे भी वो उस प्रत्यय को डिकोड कर सकते हो।
हम्म। जोड़ पाएँगे उसमें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जैसे उनके सामने बलि शब्द आया एक उदाहरण के लिए, रथी तो है ही, पर अब मान लीजिए बलि आया, तो बलि मतलब कौन हो सकता है बलि? बलि, हाँ, तो युक्तता हो गई ना, बल से युक्त बलि हुआ।
जिसके पास बल हो। हम्म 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 बिल्कुल।
उसी प्रकार से रथी कौन होगा? जिसके पास रथ हो।
रथ हो।
अब मैं तो रथी नहीं होंगी ना आप होंगे, क्योंकि हम लोगों के पास तो रथी नहीं है, है ना।
हम्म रथ नहीं है। हम्म।
उसी प्रकार से धनी कौन होगा?
जिसके पास धन होगा।
बस कितना आसान है। और गुणी कौन होगा?
जो गुणों से युक्त होगा।
बिल्कुल। तो फिर दुर्गुण, दुर्गुणी भी कुछ एक शब्द बना दें क्या? खैर हाँ हाँ बिल्कुल, ऐसा ऐसा कोई शब्द हम नहीं, बिल्कुल हम बलि धनी गुणी मतलब जहाँ हम युक्तता की बात करते हैं वहां पर हम इन्हीं प्रत्यय का प्रयोग करते हैं।
क्योंकि बन सकता है, अगर नियम के हिसाब से तो बन ही सकता है, लेकिन ऐसा ना ही हो तो बेहतर है, कोई भी ऐसा ना हो, किसी के भी साथ ना हो। जी। हम्म। हम्म।
तो सह बलि अस्ति, सह धनी अस्ति, सह गुणी अस्ति, ऐसा प्रयोग हम आराम से कर सकते हैं।
हम्म।
आगे देखते हैं, आगे है हमारे पास तरप, तमप, जो कि अधिकता के अर्थ में प्रयोग होते हैं। अधिकता से क्या मतलब है कि कौन सी चीज किससे श्रेयस्कर है, कौन सी चीज किससे अच्छी है, कौन सी चीज में से कौन सी चीज बेहतर है। जैसे एक एग्जाम्पल आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, लघु, लघुतरः और लघुतमः। यहाँ पर लघु मतलब छोटा, उससे भी छोटा और उससे भी छोटा, लघुतम मतलब सबसे छोटा। उसी प्रकार का प्रयोग अगर आप देखेंगे तो पटु, पटुतरः, पटुतमः, मतलब कि समझदार और उससे भी समझदार और उससे भी समझदार। उसी प्रकार से कुशलः, कुशलतरः और कुशलतमः। इसी प्रकार से जहां पर आपको ये प्रयोग दिखाना होता है, जैसे राम लक्ष्मणयोः रामः पटुतरः अस्ति, राम और लक्ष्मण में राम जो हैं वो पटु, वो समझदार, वो कुशल हैं। कुशल तो दोनों हैं।
हम्म।
मान लीजिए हमारे पास दो विद्यार्थी हैं, राम और श्याम।
हम्म।
अब हमें ये बताना है कि श्याम जो है वो ज्यादा कुशल है, तो हम कैसे बताएंगे?
हम्म।
तो बोलेंगे राम श्यामयोः, श्यामयोः में द्वितीय ये द्विवचन का प्रयोग हुआ है, राम और श्याम में से रामः या श्यामः जो भी कुशलः अस्ति, तो जो कुशल है उन दोनों में से उसको बताने के लिए, जो श्रेयस्कर है उसको बताने के लिए तरप तरम इस प्रकार के तरच, इस इन प्रत्ययों का प्रयोग होता है।
हम्म।
आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। आ, अंतिम जो हमारे पास प्रत्यय है इस कक्षा के लिए वो है क्षत्रिय और शानच प्रत्यय।
जब किसी काम को करने के बाद करते हुए बताने के लिए किसी प्रत्यय का प्रयोग करना होता है, वहाँ पर क्षत्रिय प्रत्यय का प्रयोग होता है और शानच प्रत्यय का प्रयोग भी उसी अर्थ में होता है। बस उसमें खास बात यह है कि परस्मयी पद वाली जो धातुएँ हैं उनमें किसका प्रयोग होता है, क्षत्रिय प्रत्यय का, और जो आत्मनेय पद वाली धातुएँ हैं उनके साथ प्रयोग होता है शानच का। जहाँ पर एक प्रयोग भी दिया हुआ है, गई के साथ क्षत्रिय प्रत्यय का प्रयोग दिया है गायंती, और मुद जो है उसके साथ शानच प्रत्यय का प्रयोग दिया गया है मोदमानः। यहाँ पर खास बात यह है, अगर अगर बहुत सारे बच्चों को थोड़ी सी शंका हो कि परस्मयी पद क्या और आत्मनेय पद क्या, तो जब हम बात करते हैं पठती, जब जहाँ पर हम ती वाली तीता अंति वाली बात करते हैं वो तो परस्मयी पद है, और जहाँ ते अंते जब ए का जहाँ पर हम प्रयोग देखते हैं वो आत्मनेय पद है।
हम्म
तो इतना मात्र भी ध्यान रखेंगे, इतने इतना मात्र ध्यान रखने पर भी आपको परस्मयी पद और आत्मनेय पद जो है उसमें अंतर जो है ना वो स्पष्ट होगा। तो यहाँ पर क्रिया के करते हुए रहने का, कंटिन्यूटी का जहाँ पर भाव दिखाना होता है वहाँ पर क्षत्रिय और शानच का प्रयोग होता है।
हम्म।
इसके अलावा और भी बहुत सारे रुचिकर प्रत्यय हैं, जैसे एक, एक प्रत्यय है त और तवतु, जो कि यहाँ पर पीपीटी में हमने नहीं डाला है, जिसका हम भूतकाल के लिए प्रयोग करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो संस्कृत भाषा ना आपको ये ऑप्शन देती है कि आप लकारों के अर्थ में भी भूतकाल का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे आसीत या फिर अगच्छत है ना, गया। और आप चाहें तो प्रत्यय के प्रयोग से भी आप सेम भाव का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे गतः, गतः जो है उसमें त प्रत्यय का प्रयोग है, मतलब गया।
हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार का जो ऑप्शन है भाषा को प्रयोग करने की, भाषिक जो विविधता बहुलता जो हमको संस्कृत में प्राप्त होती है, निश्चय ही अन्य भाषाओं में प्राप्त होती है, पर मुझे लगता है कि संस्कृत में क्योंकि इतना ग्रामर वास्ट है और प्रयोग वास्ट है और पुरानी भाषा है, तो इसमें हमारे पास समृद्धि जो है वो हमें ज़्यादा दिखती है।
जी। जी। हम्म। जी। ज़्यादा मिलती है, बिल्कुल।
जी जी,
और ये समृद्ध भाषा ऐसी है कि जिसने तमाम अनेक भाषाओं को समृद्ध बनाया है और वो निरंतर ये प्रयास कर रही है, जैसे हम सब जानते हैं। डॉक्टर शर्मा, आप यहाँ तक पहुँची, आपने ये प्रत्यय के बारे में आज हमारे कक्षा के विद्यार्थियों को बताया, सरलतम भाषा में बताया, उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार आपका।
धन्यवाद।
हमारा ये सेशन हम यहीं समाप्त करेंगे, लेकिन समाप्त करने से पहले मैं आपको एक आवश्यक सूचना यहाँ बता देता हूँ, क्योंकि परीक्षा का समय है तो परीक्षा पे चर्चा की भी यहाँ आवश्यकता है। इस बार परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023 को होगी। इस कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों के साथ सीधे संवाद करेंगे, तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। आइए प्रधानमंत्री जी के साथ जीवन के अनुभव सुने और जाने कि तनाव रहित रहकर परीक्षा को कैसे एक उत्सव बनाया जा सके। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण दूरदर्शन और अन्य चैनलों पर और ऑल इंडिया रेडियो पर सीधा होगा प्रसारण, तो आप देखना ना भूलें, सुनना ना भूलें। और इस बार परीक्षा पे चर्चा की जो तिथि है वो 27 जनवरी 2023 है, इसे ज़रूर याद रखिएगा। हमारा ये सत्र हम यहीं समाप्त करेंगे। अगला सत्र लेकर थोड़ी ही देर में हाजिर होंगे। देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। नमस्कार।